तो शो पर आपका स्वागत है हरीश जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, बहुत दिनों से आ, शूट की प्रिपरेशन चल रही थी, बहुत दिनों बाद मौका मिला है आपसे बात करने के लिए। मैं बहुत खुश हूँ। मुझे स्टार्टअप के बारे में, बिजनेस के बारे में, एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी के बारे में बहुत सारी बातें करनी है, बहुत कुछ सीखना है आपसे। बट फर्स्ट ऑफ ऑल, कैसे हो आप?
मैं बहुत बढ़िया।
ओके, क्या चल रहा है आजकल आपकी लाइफ में?
लाइफ में दो महीने से थोड़ा डाउन टाइम चल रहा था and I am back now with full energy and enthusiasm.
Okay, basically मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा कि टीयर टू सिटीज़ में या नॉर्मल मिडिल क्लास में क्या होता है ना कि इतना हमारा बैकग्राउंड नहीं होता स्टार्टअप्स का, बिजनेस का, राइट? बट यही हम बात देखेंगे कि IITs में, IIMs में उनको Networking बहुत अच्छी से मिल जाती है, हमको नहीं मिल पाती। तो कितना डिफिकल्ट होता है टीयर टू सिटीज़ में या being a middle class boy startup grow करना कितना डिफिकल्ट होता है?
सबसे पहले मेरा ऐसा मानना है कि जिसको जो काम नहीं करना होता है वो कारण ढूंढ लेता है।
हम्म जैसे?
जैसे कि किसी को बिज़नेस नहीं करना है, वो बोलेगा कि ये आई I Ts I I am वालों का काम है।
हाँ।
मेरा पर्सनली ऐसा मानना नहीं है कि ऐसा कोई काम नहीं है जो सिर्फ आई I Ts I I AIIMS वाले कर सकते हैं।
ओके। हम्म।
अगर मैंने देखा है उनको आई I Ts I I am वाले काम कर रहे हैं, लेकिन मुझ में भी हिम्मत है। टायर टू सिटीज़ में ऐसे बहुत सारे बिजनेसमैन हैं, फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। ऐसे एग्जाम्पल्स मेरे माइंड में थे, हैं और रहेंगे।
ओके।
तो मैं ऐसा ही कहूँगा कि ये सवाल पूछूंगा कि कौन कहता है सिर्फ आई I Ts और आई I AIIMS वाले बिजनेस कर सकते हम भी कर सकते
हम्म। नहीं, बट उनको Networking काफ़ी अच्छी मिल जाती है, राइट?
हम भी कर सकते हैं।
हाँ।
ठीक है, वो बिज़नेस स्टार्ट करेंगे, उनका काम तीन महीने में हो जाएगा, हमें चार महीने लगेंगे, पाँच महीने लगेंगे, छः महीने लगेंगे।
हम्म।
तो सबसे जो बेसिक जो चीज़ चेक होती है हमारे Middle Class Family में बिज़नेस करने में, वो होता है पेशेंस।
राइट। हाँ।
अगर मैंने पर्सनली अपना कंपैरिजन उनके साथ किया, आई I Ts I I AIIMS वालों के साथ, तो मैं फर्स्ट डे से ही मेरा कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा।
हम्म।
चाहे वो Networking के लिए हो, चाहे फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए हो फैमिली से, फ्रेंड्स से, चाहे कनेक्ट्स हो, चाहे रेडी इंफ्रास्ट्रक्चर हो, ये सभी पैरामीटर्स जो हमें बिज़नेस में लगते हैं वो मैं किसी से कंपेयर करके अपना बिज़नेस खड़ा नहीं कर सकता स्टार्टिंग में।
हम्म। हम्म।
मेरे पास जो है उसको स्ट्रेंथ पकड़ के मुझे आगे बढ़ना होगा। तो टेक्नोलॉजी सीखनी है, बेसिक्स सीखना है, ताकि हमें ये समझ में आए कि काम कैसे होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स में हार्डवेयर कैसे डेवलप होता है, कैसे डिज़ाइन होता है। ठीक है। दूसरा ये सीखना था इंजीनियरिंग से, वो तो पता चल गया बेसिक्स। उसके बाद मुझे ये सीखना था कि बनाने के बाद क्या बनाना है, कहाँ बेचना है, किसको बेचना है,
तो बिजनेस माइंडसेट पहले से था आपका कि
बिज़नेस करना है, ये पहले से माइंड में था।
था?
हाँ, कौन सा करना है ये माइंड में नहीं था।
अच्छा।
तो इंजीनियरिंग हुआ, 2008 में पास आउट हुआ, तो इतना कॉन्फिडेंस नहीं था, इतना फाइनेंस मेरे पास बैकग्राउंड नहीं था कि डायरेक्टली बिजनेस स्टार्ट किया जाए।
ओके।
तो मैंने लेक्चरशिप से स्टार्ट किया अपना करियर, साढ़े तीन साल लेक्चरशिप किया मैंने, है ना, 2012 मार्च तक किया।
ओके। हम्म।
फिर मुझे एक स्टार्टअप ज्वाइन करने की अपॉर्चुनिटी मिली, वो भी एज अ ट्रेनर नागपुर में ही,
मतलब एज अ एम्प्लॉय या
as an employee, part time employee. और उसमें ये था कि रोबोटिक्स फील्ड में स्कूल के स्टूडेंट्स को रोबोटिक्स सिखाना है यूजिंग हार्डवेयर किट, हाँ ट्रेनिंग देनी थी।
मतलब बेसिकली आपको ट्रेनिंग देनी है। ओके।
लेकिन मैंने ये नहीं सोचा कि मैं वहाँ एज अ ट्रेनर ज्वाइन कर रहा हूँ तो मैं हमेशा ट्रेनिंग करूँगा। मेरा पर्पस था मैं स्टार्टअप ज्वाइन कर रहा हूँ जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स हार्डवेयर बनता भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स हार्डवेयर पे ट्रेनिंग भी हो रही है, जो मुझे एकेडमिक का एक्सपीरियंस था वो भी काम आ जाएगा, थोड़ा सा सैलरी स्टार्ट हो जाएगा और हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग होगा वो पता चलेगा, कहाँ से रॉ मटेरियल रिसोर्स होता है वो पता चलेगा, और वहाँ जो इंडस्ट्रियल थॉट प्रोसेस है वो मुझे सीखने को मिलेगा।
हम्म। तो बेसिकली आप सीखने के लिए वहाँ पे इंटर हुए, बहुत कुछ सीखे आप टेक्निकल लेवल पे प्लस स्टार्टअप लेवल के या बिजनेस लेवल पे, राइट?
हाँ जी जी यस। तो वहाँ मैंने सिर्फ कोर प्रोग्रामिंग छोड़ के सब काम किया। फिर वो सेल्स हो, मार्केटिंग हो, इवेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, क्लाइंट्स हैंडलिंग हो, प्रोडक्शन देखना हो, फिर वेंडर्स देखना हो, फिर आपका प्रोडक्शन के बाद टेस्टिंग करना हो हार्डवेयर की।
सब कुछ किया आपने।
यस, साढ़े तीन साल मैंने वहाँ काम किया। वहाँ पे पार्टनर्स फिर दो अलग हो गए, तो मैं फिर क्वेश्चन में आ गया कि अभी मैं क्या करूँ, क्योंकि तब मैं खुद को ऐसे मान रहा था, ऐसे सोच रहा था कि मैं अभी अभी वो स्टेज पे हूँ कि मैं डायरेक्टली अभी अकेला भी हूँ और डायरेक्टली कंपनी कैसे स्टार्ट करूँ। तो मैंने वो टेक्निकल जो पार्टनर थे उनके साथ मैंने ज्वाइन किया और नागपुर में स्टार्टअप के, हाँ स्टार्टअप के टेक्निकल पार्टनर, हाँ उनके साथ मैंने ज्वाइन किया।
टेक्निकल पार्टनर बोले तो आपके स्टार्टअप के जो पार्टनर्स थे। ओके।
वो वहाँ से अलग हुए, उन्होंने उन्होंने अपने घर में काम चालू किया, मैंने उनके साथ ज्वाइन किया, हमने फिर से सेम काम स्टार्ट रखा, ट्रेनिंग का होते गया, थोड़े से पैसे भी आने लगे।
हाँ। हम्म।
फिर मैं सोचा कि अभी टाइम आ गया है कि खुद से क्या करना है सोचने का।
राइट।
एक एम्बेडेड की कंपनी थी, वी एल एस एम्बेडेड की कंपनी, मेरे फ्रेंड थे वो, तो वो उनके साथ मैंने ऑफिस में बैठना चालू किया। तो वहाँ मैं अपना इंडिविजुअल काम भी करने लगा और उनके थ्रू जो काम आता था वो भी करने लगा। फिर वहाँ मैंने सोचा कि जो मैं बिज़नेस करने का सोच रहा हूँ और बीइंग टेक्नोलॉजी फील्ड से, मैं हमेशा टेक्नोलॉजी का काम नहीं कर पाऊँगा।
क्योंकि मुझे लोगों से बात करना अच्छा लगता है है ना, कि मैं full time R and D, full time technical entrepreneur नहीं बन बन पाऊँगा।
क्यों? क्यों? हम्म, नहीं बन पाओगे क्योंकि आपको हायर लेवल की स्किल्स सीखना पड़ेगा।
हाँ। हाँ, तो बिज़नेस भी सीखना है, ठीक है, बिज़नेस करना है ये तो बोलने के लिए ठीक है, लेकिन करने के लिए आपको सच में लोगों से मिलना पड़ेगा, जो प्रॉस्पेक्ट क्लाइंट्स हैं उनसे मिलना पड़ेगा, लोगों से बात करनी पड़ेगी कि वो कौन से बिज़नेस में है।
हम्म। हम्म।
बिज़नेस करने के लिए ज़रूरी नहीं कि जो मुझे बिज़नेस करना है वही समझ में आना चाहिए, जो बाकी लोग बिज़नेस कर रहे हैं उनके क्या तरीके हैं, वो कैसे क्लाइंट्स ला रहे हैं, वो Networking कैसे कर रहे हैं, वो भी सीखना होता है।
करेक्ट है। यार, कुछ ना कुछ तो गैप ढूंढना पड़ता है हमें कि कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना है आपको।
यस। हाँ, तो ऑब्जर्वेशन भी करना ज़रूरी है कि बाकी लोग बिज़नेस कैसे कर रहे हैं, चाहे वो हमारे फील्ड का हो या कोई और फील्ड का हो, है ना, बी टू सी हो या बी टू बी हो।
हाँ। तो हिक्सा में भी अभी ट्रेनिंग वगैरह भी चलती है?
हिक्सा में ट्रेनिंग के नाम पर ट्रेनिंग नहीं चलती है, we provide internships.
Okay.
हाँ, तो मार्केट में कैसा है कि दो वर्ड्स होते हैं स्टूडेंट्स के लिए, एक होता है ट्रेनिंग, एक होता है इंटर्नशिप।
ओके।
ठीक है, तो ट्रेनिंग अगर कोई हमारे पास आ रहा है तो वो बोल रहा है कि आप ट्रेनिंग देते हैं, अगर हम उन्हें हाँ बोलते हैं तो वो नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछेगा कि आप कितना चार्ज करते हैं।
हाँ। हाँ।
ठीक है, ये जनरल थॉट प्रोसेस है।
करेक्ट।
लेकिन अपने सेंट्रल इंडिया में ऐसा देखा गया है कि जब हम बोलते हैं कि हाँ हम इंटर्नशिप देते हैं, तो भी कॉलेज वाले प्रोफेसर बोलो या स्टूडेंट्स बोलो ये पूछते हैं कि सर कितना चार्ज करते हैं।
हम्म।
बेसिकली इंटर्नशिप क्या है? इंटर्नशिप वो चीज़ है कि हमारे बिजनेस में हमारे टेक्नोलॉजी जो हम काम करते हैं, एम्बेडेड हो, आईओटी हो, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर विजन, उसमें अगर किसी स्टूडेंट को इंटरेस्ट है काम करने के लिए, सीखने के लिए, या फिर उसने थोड़ा काम पहले कर चुका है और हमारे यहाँ छः महीने काम करना चाहता है, तो वो आएगा, डायरेक्टली प्रोजेक्ट पे काम करेगा या मॉड्यूल्स पे काम करेगा।
हम्म।
हम उसको बताएंगे ये काम है, है ना, जैसे काम ए बी सी है या वर्क ए बी सी है, मॉड्यूल ए बी सी है, इस पे काम करना है, ये टेक्नोलॉजी है और ये आउटपुट एक्सपेक्टेड है। वो काम करेगा, सीखेगा, काम करेगा, सीखेगा, काम करेगा, तो वो हो गई इंटर्नशिप।
हम्म।
वो डायरेक्टली कंपनी के लिए कुछ ना कुछ काम कर रहा है डे वन से।
अच्छा, तो कंपनी उनको पे करती है।
हाँ, दो मोड्स होते हैं, एक होता है विद स्टाइपेंड, एक होता है विदाउट स्टाइपेंड।
हम्म।
तो बहुत जेन्युइन स्टूडेंट है और डे वन से प्रोडक्टिविटी है तो हम उसको स्टाइपेंड देते हैं, ठीक है।
ओके।
और नहीं है, हमको उसको टाइम स्पेंड करना है ट्रेनिंग देने के लिए, सिखाने के लिए, तो हम फिर छः महीने के बाद स्टाइपेंड देते हैं।
तो आप ये इंटर्न्स का सिलेक्शन कैसे करते हो तो?
हाँ, तो सबसे पहले हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट शेयर करते हैं कि हमारे प्रोजेक्ट का जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट होता है कि हाँ, हम ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसर से शेयर करते हैं डिपार्टमेंट वाइज या कॉलेज लेवल पे।
कॉलेज में। हम्म। हम्म।
फिर वो अपने स्टूडेंट्स के ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में या उनको ईमेल करते हैं कि ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, ये कंपनी है, ये कंपनी ये फील्ड में काम करती है, तो फिर जो इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स होते हैं उनका हम प्रोफाइल मंगवाते हैं, मतलब रेज्यूमे मंगवाते हैं।
हम्म। ओके।
तो यहाँ सबसे पहला फिल्ट्रेशन हमारा ऑटोमेटिक हो गया कि वही बच्चे आएंगे जो इंटरेस्टेड हैं।
बट ओके हाँ इंटरेस्टेड बट स्किल्स का कॉलेज के टाइम कुछ वो नहीं रहता उतना।
हाँ हाँ, अब हमें जो स्किल्स चाहिए वो ज़रूरी नहीं कि उसको थर्ड ईयर में फाइनल ईयर में आते ही हो।
हाँ।
तो सर हम एक चीज़ बहुत बारीकी से देखते हैं, वो है इंटरेस्ट।
हम्म।
कि अगर मेरा इंटरेस्ट कोई काम में है तो मुझे किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये काम हुआ है कि नहीं हुआ है, पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये काम करो।
हम्म।
तो पहला जो फिल्ट्रेशन है इंटरेस्ट वाला, वो हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट खुद ही भेज देते हैं और उनसे इंटरेस्टेड प्रोफाइल्स मंगवाते हैं।
मतलब वो ईगर टू लर्न होते हैं सीखते हैं जो भी आप काम दोगे वो सीखेंगे।
हाँ हाँ, उसके बाद हम पहला टेक्निकल इंटरव्यू लेते हैं, वहाँ कुछ शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं स्टूडेंट्स, फिर एचआर इंटरव्यू लेते हैं।
मतलब इंटर्नशिप के लिए भी आपका प्रोसेस होता है।
यस यस यस, पूरा जो फुल टाइम एम्प्लॉय के लिए प्रोसेस होता है सेम है, बस इसमें
तो इंटर्न फिर एम्प्लॉय में कन्वर्ट होते हैं?
होते हैं, सिर्फ थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन नहीं होता है, अदरवाइज बाकी पूरा प्रोसेस।
ओके। ओके।
फिर आपको अपॉइंटमेंट लेटर, ऑफर लेटर ये सब दिया जाता है।
हम्म।
पहले पंद्रह दिन हम देखते हैं कि सच में वो इंटरेस्ट इंटर्न को इंटरेस्ट है कि नहीं।
हम्म।
कभी कभी डेटा मैनिपुलेट भी होता है, हमारे से भी गलती हो सकती है, वो भी डेटा मैनिपुलेट कर सकता है इंटरेस्ट वाइज।
करेक्ट। हम्म।
तो वो प्रोसेस से हमें आ, कुछ कुछ अच्छे इंटर्न्स मिल जाते हैं
हम्म।
जो हमारे फील्ड में काम करने के लिए इंटरेस्टेड हो।
ओके। तो एंड इंटर्नशिप का ये ड्यूरेशन कितना समय चलता है?
तो हम मिनिमम सिक्स मंथ्स के लिए इंटर्न लेते हैं, हाँ हायर करते
ओके। अगर आपको फिर उसका काम लगा कि हाँ ये कर सकते हैं तो उसको आप फिर इंटरव्यू लेके अच्छा कंटिन्यू फुल टाइम में करते हो।
हैं। हाँ अच्छा तो फिर कंटिन्यू फुल टाइम में एम्प्लॉय भी हाँ कन्वर्ट हो जाता है।
ओके। कुछ इसमें स्टाइपेंड वाले रहते हैं कुछ विदाउट स्टाइपेंड वाले?
कुछ स्टाइपेंड वाले, कुछ विदाउट स्टाइपेंड वाले।
ओके। आप सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हो सारी चीज़ें।
बिल्कुल बिल्कुल।
हिक्सा के बारे में बताइए कि हिक्सा की शुरुआत कैसी हुई थी?
अगर हम, मैं और मेरे पार्टनर अतुल की बात करें तो पहले मैं एक ही वर्ड बोलता था पार्टनर। अभी पार्टनर बोलो, यंगर ब्रदर बोलो, फ्रेंड बोलो, फैमिली मेम्बर बोलो, सब है उसके लिए।
हम्म।
जैसे नागपुर में एक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनीज का एक ग्रुप है, central India electronics association.
Okay.
उसमें सभी मेंबर्स हैं जो 25 इयर्स से इलेक्ट्रॉनिक्स में बिजनेस कर रहे हैं। वहाँ से लेकर दो तीन साल, जो पिछले दो तीन साल में नए कंपनी स्टार्ट हुए हैं, इन सब कंपनीज का एक ग्रुप है व्हाट्सएप ग्रुप।
मतलब सारे स्टार्टअप्स या बिजनेस का एक ग्रुप है।
हाँ, स्टैब्लिश कंपनीज का भी उसी में वही है, उसमें मेंबर्स हैं ओनर्स, और स्टार्टअप कंपनीज भी ओनर्स हैं।
हाँ। ओके एंड अराउंड कितना कंपनीज रहता है? कितने लोग?
वहाँ I think hundred plus members हैं, तो एटी टू हंड्रेड कंपनीज हैं।
ओके। नागपुर के अंदर ही इतने सारे?
हाँ, नागपुर। ये पता नहीं होता है हमें, जब भी हम, जैसे हम भी इलेक्ट्रॉनिक्स में काम कर रहे हैं तो हमें भी पता नहीं था कि इतनी सारी कंपनीज हैं।
हम्म हम्म नहीं पता होता है करेक्ट है।
हाँ, तो बहुत से लोग इंडिविजुअल काम कर रहे हैं, बहुत से लोग तीन चार लोगों की टीम में काम कर रहे हैं, कुछ लोग तीन चार सौ लोगों की टीम में भी काम कर रहे हैं।
हम्म। ओके।
तो 2018 में I think February में एक व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज आया था कि हम सब मिलते हैं आईटी पार्क में, सीटेक सोल्यूशन एक कंपनी है, वहाँ पे मिलिंद चित्तावर सर उसके ओनर हैं। तो वहाँ वेन्यू था और शाम को सात बजे का मिलने का समय था, सैटरडे था।
और मिलने का पर्पस एक ही था कि साथ में कुछ करते हैं। वो पर्पस इसलिए,
अच्छा, मतलब जो स्टार्टअप्स है उनको कंबाइन करके कुछ बड़ा क्रिएट करते हैं।
हाँ अभी देखिए जो स्टैब्लिश कंपनीज़ हैं वो कहीं ना कहीं फिफ्टी फाइव सिक्सटी के जो एज के जो ओनर्स हैं कहीं ना कहीं स्टैगनेंसी आ जाती है थॉट प्रोसेस में।
हाँ। हम्म, करेक्ट है।
तो उनका ऐसा सोचना था कि वो सीनियर्स हैं और बहुत सारे जूनियर्स भी हैं, तो मिलके कुछ ना कुछ एक कंपनी फॉर्म की जाए या फिर कुछ साथ में मिलके किया जाए, तो ऐसा थॉट प्रोसेस था। और एक दूसरा उसके साथ थॉट प्रोसेस था कॉमन फैसिलिटी सेंटर, CFC होता है।
ओके, ये क्या
CFC means एक ऐसा सेंटर जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड मैन्युफैक्चरिंग, डिज़ाइन, डेवलपमेंट के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर टूल्स एंड मशीन्स सबके लिए कॉमनली अवेलेबल हो सर्विस के लिए, लैब जैसे।
एक लैब जैसे आप एक्सेस कर सकते हो उस चीज़ को।
हाँ, तो उसमें जो स्टैब्लिश कंपनी है वो ज़्यादा टाइम यूज़ करेगी, जो स्टार्टअप है वो कम टाइम यूज़ करेगा, चाहे फिर वो पीसीबी मैन्युफैक्चरिंग हो, पीसीबी सोल्डरिंग हो, असेंबली सोल्डरिंग हो, या फिर ईएमसी टेस्टिंग मशीन्स हो, या टेस्टिंग टूल्स हों, फिर वो हार्डवेयर हैं, सॉफ्टवेयर हैं। डिज़ाइनिंग के कुछ पेड टूल्स होते हैं कमर्शियली अवेलेबल जो स्टार्टअप्स परचेस नहीं कर सकते हैं,
हम्म, हम्म, हम्म।
तो बड़ी कंपनीज परचेस करेगी और दोनों साथ में यूज़ करेंगे।
अच्छा।
तो हाँ, ऐसा फोकस था, वो एक सीएफसी का था और दूसरा था साथ में मिलके कुछ करते हैं। तो सीएफसी मतलब साथ में मिलके कुछ करना है।
ओके, बट ये सारा इलेक्ट्रॉनिक के रिलेटेड ही था?
हाँ, इलेक्ट्रॉनिक्स, एम्बेडेड,
तो सारे स्टार्टअप्स इलेक्ट्रॉनिक ही थे?
यही थे।
इतने सारे?
हाँ,
वाओ।
तो इतने सारे मीटिंग में नहीं आए थे बट ग्रुप में इतने सारे हैं।
बट ग्रुप में थे, बट सारे इलेक्ट्रॉनिक थे।
हाँ,
ओके।
तो लकीली वहाँ अतुल से मिलना हुआ और वहाँ से हमारी सिनर्जी बनी, एनर्जी मैच हुई, थॉट प्रोसेस मैच हो रहा था और कॉम्प्लीमेंट टू ईच अदर था।
हम्म।
मतलब वो टेक्नोलॉजी साइड बहुत पैशनेट और मैं बिजनेस साइड बहुत कुछ करना चाह रहा था। तो ऐसा कोई पार्टनर चाहिए।
तो ये यहीं पे, हाँ, यहीं पे एक मेरा क्वेश्चन है कि फिर जब हम को फाउंडर ढूंढते हैं या रिसर्च करते हैं तो उसमें कौन सी चीज़ ज़्यादा ज़्यादा मैटर करती है, मतलब कैसे देखा जाए कि क्योंकि हर कोई नए नए से मिल रहा होता है, तो क्या चीज़ देखते हो
हाँ। हाँ हाँ। फाउंडर के लिए सबसे मुझे पहले ये लगता है कि सिमिलर थॉट्स ना हो, यानी सिमिलर रोल ना हो, रोल रोल कि अगर मैं बिजनेस साइड देख रहा हूँ और वो भी दूसरा पार्टनर भी जो बनना चाह रहा है वो भी बोल रहा है मैं भी बिजनेस साइड देखूंगा, तो आपको तीसरा को फाउंडर लगेगा टेक्नोलॉजी के लिए।
ना? ओके। ओके। अच्छा। हम्म।
तो सबसे पहले अगर दो फाउंडर्स हैं या को फाउंडर्स हैं तो उस समय अगर टेक्नोलॉजी बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो उस समय तो कॉम्प्लीमेंट चाहिए कि एक बिजनेस साइड देखेगा, एक टेक्नोलॉजी साइड देखेगा, दोनों काम एक ऑफिस के बाहर है, एक ऑफिस के अंदर है, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म, राइट।
तो वो सेल्फ अंडरस्टूड, सेल्फ अवेयर्ड होना चाहिए।
तो वो ट्रस्ट कैसे, मतलब कैसे देखें
वो आपको पहले छोटे छोटे काम करने पड़ेंगे।
साथ में, है ना?
हाँ, इसलिए फिर हमने
हाँ।
दो तीन प्रोजेक्ट्स किए, वहाँ से पता चला कि चलो दोनों के स्किल्स कॉम्प्लीमेंट हैं, है ना, दोनों को आता दोनों चीज़ें हैं, लेकिन as a role, as a company co founder role ये हमें सूट होता है।
तो इसमें फिर अभी जैसे मैंने बोला कि मिडिल क्लास लोगों के लिए बहुत डिफ़िकल्ट होता है, स्ट्रगल होती है, तो फिर आपने फाइनेंस कैसे मैनेज किया, मतलब दोनों ने मिलके वैसे?
इमीडिएट फंड्स चाहिए कि कि 2018 में तो मैं मैरिड था, अतुल भी मैरिड था।
ओके।
तो Marriage के बाद बिज़नेस का डिसीजन लेना बहुत चैलेंजिंग होता है और वो आपकी आपकी फीलिंग, आपका एनर्जी, आपका विजन ही बताएगा कि आप जा सकते हैं कि नहीं जा सकते।
हम्म, राइट।
कोई आपको बोले नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, बाहर से कुछ नहीं आएगा, जो आना है अंदर से आएगा। तो घर में बात करके जो भी थोड़ा फाइनेंशियल सपोर्ट है घर से रेगुलर था, पेरेंट्स से था, वाइफ से था। फिर जब थोड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आने लगे तो फिर हमने वो जो फोर फाइव लैक्स का इन्वेस्टमेंट होता है वो हमने फिर फैमिली और फ्रेंड से अरेंजमेंट किया।
तो बेसिकली नॉर्मली फैमिलीज़ का क्या होता है कि कोई <laughs> गवर्नमेंट जॉब कर ले, सेटल हो जाए, तो आपके घर में वैसे कुछ था कि
हाँ। जॉब वाइज मेरी फैमिली में गवर्नमेंट जॉब का तो नहीं था, बट प्राइवेट जॉब का था, जैसे कि सॉफ्टवेयर।
जॉब का था बेसिकली, तो फिर वो कैसे मैनेज हुआ?
हाँ, तो इनिशियली जैसे मैंने आपको बताया कि 2008 से मैंने फिर जॉब किया एकेडमिक्स में।
तो आपने आपकी कुछ सेविंग्स करी थी उसमें से आपने?
सेविंग्स मेरे पास बहुत नहीं थी, कट टू कट काम चल रहा था, डर रहता था कि चलेगा कि नहीं चलेगा बिजनेस।
हाँ, नहीं, फैमिली को फिर कैसे कन्विंस करना है, क्योंकि बहुत लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि फैमिली सपोर्ट नहीं करती अनटिल अनलेस उनको एक क्लैरिटी हो या विजन हो।
कन्विंस आपको समय देना पड़ेगा कि आप ऐसा नहीं बोल सकते कि एक दिन हो जाएगा।
हम्म।
जैसे मैं भी अगर घर में बोलता था कि एक दिन हो जाएगा, एक दिन अच्छा होगा, एक दिन अच्छा होगा, तो वो एक्सेप्ट नहीं होता है।
नहीं होता है, हाँ।
तो वी हैव टू से कि यार छः महीना देखते हैं, एक साल देखते हैं। तो आपको छः महीने पहले के बाद अगर आज मैं बोल रहा हूँ कि छः महीना देखते हैं, तो छः महीने तक आपको कुछ ग्रोथ दिख रही है क्या? तो वहाँ से आपके घर वाले भी देखेंगे और आप खुद को भी देखेंगे कि मैं छः महीने में बढ़ा कि नहीं बढ़ा,
ओके।
मैंने स्किल्स वाइज में बढ़ा कि नहीं, client number of clients wise मैंने ग्रोथ की कि नहीं, फाइनेंशियली मैंने ग्रोथ की कि नहीं, रेवेन्यू वाइज ग्रोथ की कि नहीं।
हम्म। ओके, तो इसी में मैं एक थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा कि ये तो हुआ आपके पेरेंट्स के साइड से जो सपोर्ट था, अभी आप दोनों मैरिड हो, तो Marriage के बाद फिर आ, कितना डिफिकल्ट होता है स्टार्टअप को रन करना, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ती है आप दोनों की, राइट?
जी जी जी। तो रियल चैलेंजेस पता चले कि हमें समय घर में देना पड़ेगा। अब वो समय घर पे कैसे देंगे? क्वांटिटी तो दे नहीं सकते टाइम में, क्वालिटी देना पड़ेगा।
हाँ, देखो एम्प्लॉयज़ के लेवल पे तो समझ में आता है कि वर्क लाइफ बैलेंस की बात करते हैं लोग, बट फाउंडर्स के लिए वर्क लाइफ बैलेंस क्या होता है? Do they even care about work life balance? और
बिजनेस में ना आ, हमें आ, घर की बहुत ज़्यादा चिंता लेके बिज़नेस नहीं कर सकते। जैसे मैंने बताया ना, क्वालिटी और क्वांटिटी,
हम्म।
कि आज अगर हम बिज़नेस कर रहे हैं, अगर हम तीन दिन छुट्टी लेके घर बैठे हैं, कुछ भी काम ना करें, तो घर वाले भी बोर हो जाएंगे, ये सारा दिन घर बैठा है।
<laughs>
ये नेचुरल है कि जब बहुत ज़्यादा चीज़ आप करते हैं कोई एक चीज़, तो उससे बोर होने लगता है।
हम्म।
कि अगर मैं सुबह नौ बजे घर से निकल रहा हूँ और रात को आठ बजे आ रहा हूँ, तो आपको एक एनर्जी रहेगी, एंथुसियाज्म रहेगा कि अगले आठ से दस, जो आप रात को आठ से दस जब घर में समय देंगे तो आपको बहुत हैप्पीनेस होगा, बहुत एनर्जेटिक लगेगा और बच्चों के साथ बहुत टाइम स्पेंड करने को बहुत मज़ा आएगा आपको, एंजॉयमेंट एंजॉय करेंगे आप।
हम्म।
वही आप सारा दिन रहेंगे तो आपको भी मज़ा नहीं आएगा, इवन खुद को मज़ा नहीं आएगा। तो ये जो क्वालिटी जो वर्ड है कि क्वालिटी टाइम देना है, मतलब क्वांटिटी नहीं देना है।
हम्म।
अगर मुझे कोई शादी में जाना है तो मैं छः घंटे नहीं जाऊंगा, मैं एक ही घंटा जाऊंगा। आप जाओगे हर जगह लेकिन कम टाइम के लिए, तो that is what is quality time.
Okay okay, मतलब एक ही घंटा दो बट पूरा उसमें इन्वॉल्व हो जाओ।
हाँ, उसमें नो।
अच्छा ठीक है, तो हाँ, थोड़ी सी एग्जाम की बात करते हैं। तो फिर आ, आप आ, मैंने जहाँ तक रिसर्च किया तो आप बेसिकली ह्यूमन सेफ्टी के लिए इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं।
हाँ,
टीम बिल्डिंग का कितना इम्पोर्टेंस होता है स्टार्टअप में या बिजनेस में?
देखिए, जब हम बिज़नेस करते हैं एज अ प्रोपराइटर तो हम अकेले होते हैं। मुझे सिर्फ बिज़नेस करना है छोटा मोटा, है ना, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, ठीक है।
ओके।
जब मैं अगर ये सोचूंगा कि मुझे थोड़ा सा ग्रो होना है, कि मैं ऑफिस जाऊँ या जाऊँ मेरा काम होना चाहिए, मैं क्लाइंट साइड हूँ, फील्ड में हूँ तो ऑफिस में काम होना चाहिए, ठीक है।
हम्म। राइट।
और ये ओवर कॉन्फिडेंस में तो आ, आ, नहीं रहना चाहिए कि सब मुझे आता है या सब मैं कर लूँगा, सब मैं देख लूँगा, है ना।
हम्म।
तो टीम बनानी पड़ेगी, ठीक है। टीम बनाने में बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, इसमें राइट कैंडिडेट फाइंड करना ये बहुत चैलेंजिंग है।
हाँ।
हमें एक मूवी में है ना, एक इंसिडेंट है कि हमें लोग ढूंढने नहीं पड़ते हैं, परखना पड़ता है।
ओके।
I think ये पीएम मोदी एक मूवी है।
तो आप आपने कैसे परखे लोग?
तो एक नेचुरल एक फीलिंग होता है ना कि जैसे अतुल से मैं मिला या अतुल मुझसे मिला, जब हम दोनों मिले एक जगह, उसके बाद फिर से दो तीन बार कंटिन्यू मिलना हुआ शॉर्ट टर्म में, मीटिंग के बाद दूसरे दिन तीसरे दिन, तो हमें एक फीलिंग आने लगती है कि नहीं यार नेचुरली एक कनेक्शन हो रहा है।
हम्म। हम्म हम्म। बट बेसिकली एक प्रोसेस तो होता होगा कि हाँ मतलब क्राइटेरिया ये हुआ तो हाँ।
हाँ, तो ये को फाउंडर के लिए कोई वो तो नेचुरल प्रोसेस से मिल गया ऊपर वाले की।
राइट।
फिर हमें ढूंढना है टीम के मेंबर्स कि जो रेगुलर जुड़े रहें या काम करें, टेक्नोलॉजी वाइज हैं।
हम्म।
फिर सिर्फ आर एन डी टीम नहीं है, फिर एच आर में भी लोग चाहिए, फिर आपके सेल्स में चाहिए, मार्केटिंग में चाहिए। वहाँ भी हम धीरे धीरे टीम बना रहे हैं।
तो वहाँ मुझे लगता है कि जो मैंने आपको पहले डिस्कस किया कि इंटरेस्ट देखना, वो इंटर्नशिप से हम स्टार्ट करते हैं कि पहले ही हमने चैलेंज बता दिया कॉलेज में, उन्होंने स्टूडेंट्स में सर्कुलेट किया, वहाँ से पहले इंटरेस्टेड लोग आए।
हम्म। हम्म।
तो छोटी टीम है, कम number of hiring is less, तो वहाँ ये इंटरेस्ट और इंडिविजुअल हम खुद इंटरव्यू ले रहे हैं, स्टूडेंट्स को देख रहे हैं, उसको छः महीने मौका दे रहे हैं काम करने का, फिर हमें लगता है कि सिनर्जी बन रही है उसकी हमारी, उसका फैमिली बैकग्राउंड है और सच में उसको नीड है, और छः महीने काम करते करते हमें पता चलता है कि वो जेन्युइन है, और हमें अभी एज ऑफ now ये लग रहा है कि वो प्रोसेस से अच्छे से हायरिंग
हाँ, मतलब आप छः महीने का टाइम पीरियड रखते हो, उसमें आपको पता चल जाता है सब चीज़ें एम्प्लॉयज़ के बारे में।
होती है। हाँ हाँ हाँ
मैं एक जेन्युइन क्वेश्चन पूछूंगा, सबके लिए वैलिड है वो, कि अगर कोई भी स्टार्टअप करना चाहे, है ना, मतलब कोई भी हो सकता है, किसी का भी माइंडसेट वैसा हो सकता है, उसको एनवायरनमेंट मिल सकता है, नहीं मिल सकता है, तो बेसिकली कौन सा, कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए बिजनेस को रन करने के लिए या स्टार्टअप को ग्रो करने के लिए आपके स्टैंड पॉइंट से?
जी। हम्म। सबसे पहले जब आप स्टार्ट करते हैं तो बहुत रॉ थॉट होता है कि मुझे स्टार्टअप करना है, आज स्टार्टअप बोला जाता है।
हम्म।
तो मुझे पर्सनली ऐसे लगता है कि कहीं ना कहीं से स्टार्ट करो, है ना, कुछ भी करो आप।
छोटा छोटा भी हो तो भी।
आप बहुत बार देखेंगे फुटपाथ पे बहुत आ, कुछ भी बिजनेस करते हैं लोग। हम क्या सोचते हैं, ऑफिस हो, बड़ा शॉप हो, कन्वेंशनल सोचते हैं, बहुत सारा पैसा लगाओ, बहुत सारा पैसा कमाओ, है ना, बिजनेस को ऐसे देखा जाता है।
हम्म।
लेकिन फुटपाथ पे आपको ऐसे बहुत सारे बिजनेस मिलेंगे जो आज बहुत बड़े हुए हैं। तो ऐसी एक स्टोरी है कनेक्ट द डॉट्स बुक में, जो नॉन IIT नॉन IIMs की ओनर्स की एंटरप्रेन्योरशिप्स की स्टोरीज़ की बुक है, जो रश्मि बंसल द्वारा लिखी गई है।
हम्म।
उसमें गणेश गोपीनाथ ऐसा कुछ नाम है, जो डोसा प्लाजा वाली स्टोरी है। तो उनका स्टोरी में ऐसा बोलना था कि जो आपको बनना है आपको उन लोगों से मिलना पड़ेगा।
अच्छा।
कि अगर मुझे बिज़नेस करना है, मुझे ये नहीं मालूम कि मुझे कौन से सेक्टर में बिज़नेस करना है, लेकिन आपको मिलना उनसे ही पड़ेगा जो बिज़नेस कर रहे हैं, क्योंकि आपको वहाँ से थॉट प्रोसेस पता चलेगा, आपको वहाँ से सोचना कैसे है वो पता चलेगा, आपको वहाँ से क्लाइंट से कैसे बात करना है वो पता चलेगा, आपको वहाँ से घर में टेंशन है फिर भी आप बिज़नेस मज़े में कर रहे हैं, लोगों से अच्छे से बात करने कर पा रहे हैं, वो पता चलेगा।
ओके।
कि इलेक्ट्रॉनिक्स हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग कैसा बिजनेस होता है वो तो आपका फिर निश हो गया।
हम्म।
कि इन जनरल बिजनेस को करने के लिए मेरे पास डेली बेसिस पे क्या थॉट पैटर्न चाहिए, क्या थॉट प्रोसेस चाहिए।
है ना। कोई क्लाइंट लेट पैसा दे रहा है तो आपको उसको क्या बोलना चाहिए, आपको उसको कैसे कन्विंस करना चाहिए, कम्युनिकेशन गैप नया हो उसके लिए क्या करना है, हमें ईगो बहुत आ रहा है उसको कैसे मेंटेन रखना है, Spirituality को बिजनेस में कैसे इन्वॉल्व करना है।
राइट। हम्म।
तो आपको ये लोग ही सिखाएंगे, लेकिन जाना हमें पड़ता है, कोई आके सिखाएगा नहीं।
हम्म।
अगर मुझे एज एन इंडिविजुअल कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझे डिस्कस करना ही पड़ेगा। उन्होंने दस साल पहले उनको प्रॉब्लम गया, आज हमको वो जा रहा है, तो हमारा प्रॉब्लम फिर जल्दी सॉल्व हो जाता है।
हम्म, क्योंकि उसका दस साल का एक्सपीरियंस हम एक झटके में सीख लेते हैं उससे।
हाँ, तो ऐसा बोला जाता है कि अगर आपको कोई फील्ड के बारे में पढ़ना है तो उसकी उसका जो एक्सपर्ट है उससे एक घंटा बात कर लो।
हम्म।
फिर वो टेक्नोलॉजी हो, बिजनेस हो, Spirituality हो, तो आपको एक घंटे में आप उससे वही सवाल पूछोगे जो आपको चैलेंजेस जा रहे हैं, और वो अपने एक्सपीरियंस से आपको उसके आंसर देगा, तो आपका कॉन्फिडेंस वैसे ही बढ़ जाएगा।
राइट, एग्जैक्टली।
तो जो प्लेटफॉर्म पे हम खड़े होते हैं वहाँ हमें एनर्जी मिलती है, तो वो एनर्जी बढ़ाते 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 कॉन्फिडेंस आता है और हमारा ईगो धीरे धीरे कम होने लगता है कि हम ये नहीं सोचते हैं कि सिर्फ हम ही बिजनेस कर रहे हैं, हम बड़े हो गए, है ना।
हम्म। एक कोलैबोरेटिव माइंडसेट आ जाता है।
हाँ, तो मिलजुल के काम करना।
अच्छा, मेरे को ना एक बहुत अंदर से वो क्यूरियोसिटी आ रही है, आपने Spirituality की बात करी, मैं पूछ ही लेता हूँ, मेडिटेशन करते हो आप?
तो अभी थोड़ा कम करता हूँ
बट आप Spirituality में बिलीव करते हो, आपको बेनिफिट्स हुआ है उससे?
जी, बहुत बेनिफिट हुआ है।
जैसे?
जैसे कि घर में है ना, बचपन से मैंने थोड़े थोड़े झगड़े देखे हैं।
हम्म।
तो वो है ना एक, जब आपका बचपन ऐसे माहौल में बीता हुआ रहता है तो अंदर ही अंदर आपको गिल्ट, ग्रज ये होता है ना, कहीं ना कहीं दुख छुपा रहता है अंदर।
हाँ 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 हाँ।
अब वो दुख लेके ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहेंगे बढ़ते रहेंगे तो वो एनर्जी नहीं आएगी ना, दौड़ने वाली एनर्जी नहीं आएगी। आप चलेंगे ज़िंदगी में, दौड़ने वाली एनर्जी नहीं आएगी, या उड़ने वाला फीलिंग नहीं आएगा कि मैं भी उड़ सकता हूँ, कॉन्फिडेंस नहीं आएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो कॉन्फिडेंस लाने के लिए मन में कुछ पाल के नहीं रखना है।
हरीश जी, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके, ऐसा लग रहा है कि आपसे बात करते रहो, बहुत सारी चीज़ें सीखते रहो।
मुझे भी मुझे भी बहुत मज़ा आया। हाँ,
तो ऐसा करेंगे, हम फिर से एक Podcast शूट करेंगे, इसमें और डिटेल में चर्चा करेंगे, आ, पार्ट टू बनाएंगे इसका।
बिल्कुल बिल्कुल, श्योर श्योर श्योर, बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत सही चीज़ है, क्योंकि मैं भी अभी सीख रहा था ना, आपने स्टोरी जिस, जिस तरह से एक्सप्लेन करी वो एक अलग ही नज़रिया है आपके, मतलब माइंडसेट को चेंज कर देता है थॉट कि अगर मेरे को स्टार्टअप करना है तो हाँ ये ये चीज़ें इस इस चीज़ अगर मेरी डिफ़िकल्टी है तो मेरे को ऐसे हैंडल करना है, टीम बिल्डिंग है तो ऐसे हैंडल करना है।
हम्म।
बहुत काफ़ी अच्छे से आपने बताया।
दूसरों को देखना चाहिए लेकिन कंपेयर नहीं करना चाहिए।
हाँ।
लर्निंग पर्सपेक्टिव से
हाँ, जब भी हम नेचुरली किसी से कंपेयर करते हैं तो हम बड़ों को ही देखते हैं, है ना। कि Spirituality बोलते हैं ना कि आप उनको तो देखिए जो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, आप उनको देखिए जो जेल में बंद हैं, आप उनको देखिए जो फुटपाथ पे खाना खा रहे हैं, आप उनको देखिए जो फुटपाथ पे सोए हैं, आप उनको देखिए जो स्क्वायर पे वो बबल्स का गन बेच रहे हैं या बलून फुगा बेच रहे हैं। अगर उससे कंपेयर करेंगे तो आप हैप्पी हैं, ठीक है। दूसरा साइड अगर आप उससे कंपेयर करेंगे, अरे इसके पास तो कार है, इसके पास तो तीन कार हैं, इसके पास तीन फ्लोर का ऑफिस है, इसके पास सौ क्लाइंट्स हैं, इसके पास ये है वो है, वो कंपेयर करना है टू बी इंस्पायर्ड, यानी हम बने रहें बिजनेस में।
हम्म।
कोई एक ग्रुप अच्छा ग्रुप नहीं है, कोई दूसरा ग्रुप बुरा ग्रुप नहीं है। जहाँ आप पहुँचे, जहाँ आपके पास कुछ इमीडिएट दिख रहा है, वहाँ से स्टार्ट कर लो, फिर आपके चॉइसेस ही आपको आगे लेके जाए।
बहुत डीप बातें करी सर आपने। मेरे को लगता है कि आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकर हो, बट इन अ पैटर्न आप मतलब प्रॉपरली आप कॉन्शियसली ओवर थिंकिंग करते हो, ऐसा मेरे को लगता है कि उस चीज़ों के बारे में सोचते हैं जो नॉर्मली हम सोचते नहीं है, राइट।
हाँ। हाँ।
तो बहुत कुछ सीखने मिला आपसे Spirituality के बारे में, बिजनेस के बारे में, स्टार्टअप के बारे में, माइंडसेट के बारे में, और क्या क्या बहुत कुछ सीखा। आज के लिए इतना ही, हम फिर मिलेंगे, फिर आप, आपसे बहुत कुछ सीखूंगा Spirituality के लेवल पे और डीपर लेवल पे।
बिल्कुल बिल्कुल। श्योर श्योर। जी जी।
तब तक के लिए thank you so much for your time, thank you so much, thanks.
बहुत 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 thank you, धन्यवाद, धन्यवाद, thank you.